जोन पुलिस द्वारा अपराधिक मामलों की नियाले में प्रभावी कारिवाई करके अपराधियों को सजा दिलाया जा रहा है जिसके संबन में ADG जोन अकिल कुमार ने बताया है कि अपराधिय अपराध ना कर पाए उसके अपराधिक गतिविदियों के आधार पर मुकदमा पंजोकित कर जील भेज दिया जाए और अपराधियों पर जो मुकदमे कायम है उस पर प्रभावी धंग से नियाले में पैरवी किया जाए जिसके लिए ऑपरेशन सिकंजा भियान चलाया जा रहा है जिसमें प्रमो का अपराधिवा संसनी खेज अपराधों पर प्रभावी पैरवी की जा रही है जिसमें प्रभावी पैरवी के कारण अजीवन कारवास की सजा हुई है इसके अलावा दो मामलों में मृत्यु दंड की सजा मिली है जिसकी कारिवाई लगतार चल रही है इस संबन्द में कुरकपुर्णी उससे बात करते भी ADG जोन अकल कुमार ने कहा देखे एक पहलू है कि एक तो है कि अपरादी अपराद ना कर पाए उसके अपरादी गत्वीटियों के अधार पे उनको मुकदमे कायम किये ज़े ज़े जाए दूसरा पहलू है कि जो मुकदमे उस पे कायम है उस पर पैरवी प्रभावी ढंसे की जाए नियाले में तो आपरेशन शिकंजा नाम कर हम लोगों ने अभ्यान चला रखा है जिसमें प्रमुक अपरादी और संसरी खेज अपरादों पर प्रभावी पैरवी की जा रही है कई मामलों में हम लोगों ने आजिवन कारवास किया है दो मामलों पर मित्यु दंड भी मिली है तो इस तरह के कई मामले प्रकाश में आये हैं अभी हाल में जिसमें इस से और सफलता मिलने लगी है और ये एक थोड़ी चुकी जुडिशल प्रॉसेस तोगा टाइम लगता है हमाई लेकिन धैरे रखने की जरुवत है और अगर हम सजा करा ले तो वो अंतिता हमारी सही रूप में असली जीत वो होगी उस दिशा में हम लों कारवाई कर रहे हैं कि प्रॉहावी पैरवी करें कोड़ों में और लोगों के किलाब कन्विक्शन ज्यादा ज्यादा ला सके